Hello my lovelies, welcome and welcome back to my channel Insane Beauty. I am Diya, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक purplle Haul. ज़्यादा कुछ नहीं ख़रीदा है, बहुत ज़रूरत की चीज़ें ही ख़रीदे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर्पल का बॉक्स थोड़ा सा भारी है और बड़ा भी है। सो, चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने पर्पल से क्या क्या परचेज़ किया है। तो फर्स्टली जो है वो है सैनफे का ग्लाइड फेस रेजर्स। सो, अच्छा पहले मैं बता दूं कि मैं सभी प्रोडक्ट्स की प्राइस भूल चुकी हूँ, तो मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, ठीक है। सो, ये है सैनफे glide face razors five in one. Five in one इसीलिए बिकॉज ये क्लेम करते हैं कि आप इस रेजर से आईब्रो को शेव कर सकते हो, upper lips, peach fuzz, chin hair and bikini line को भी शेव कर सकते हो। एक्चुअली मैंने कभी नहीं सुना है कि फेशियल रेजर से आप बिकिनी लाइन शेव कर सकते हो। तो ये मेरा फर्स्ट परचेस है, मैंने इसको फर्स्ट टाइम परचेस किया है, तो मुझे कोई आइडिया नहीं है। तो मैं इसे ट्राई करूँगी और आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको इसका रिव्यूज़ चाहिए तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, ठीक है। तो इसमें है थ्री रेजर्स जो ये बेबी पिंक कलर में आया है मेरे पास, आप देख सकते हो। ये तीनों रेजर्स हैं, ठीक है, एक ही बॉक्स में। सो, ये है the first product. The second product is Dermdoc oil control face toner with A H A concentrate. So मैं मेरा टोनर ख़त्म हो गया था। मैं जनरली रोज़ वाटर यूज़ करती हूँ। आपको पता है कि मैं मुझे खादी का रोज़ वाटर बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अब जब मैं आ, वो परचेज़ करने गई तो वो आउट ऑफ स्टॉक दिखा और मुझे ये मेरा कॉम्बिनेशन स्किन है तो ऑयल का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है समर में और मानसून में भी। तो मैंने ये oil control face toner first time purchase किया है डर्मडॉक का। सो, मैं इसका इसे भी फर्स्ट ट्राई करूँगी, देन आपके साथ शेयर कर सकती हूँ कि ये क्या है, कैसा है। वैसे तो ये पूरा पैकेट मत, मतलब ये बॉटल पूरा पैकेट में रैप्ड था, इसके अंदर ही ये भी एक प्लास्टिक रैपर से रैप्ड था एंड उसके अंदर ये बॉटल भी रैप्ड था। तो मैंने इसको ओपन कर लिया है और इसका स्मेल्स एक्चुअली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत स्ट्रॉन्गली स्मेल है या आप बर्दाश्त ही नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये इसका स्मेल्स थो, थोड़ा सा माइल्ड ही है। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे फ्रेगरेंसेस वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये ऑयल कंट्रोल है और इसमें ए एच ए कॉन्सेंट्रेट है। इसका नेट वॉल्यूम है वन ट्वेंटी एम एल और प्राइस आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे। सो, ओ अच्छा, इसका प्राइस मुझे दिख गया, इसका प्राइस है थ्री फिफ्टी रुपीज़। तो सेल प्राइस आपको स्क्रीन पे मेंशन मैं कर दूँगी। सो थर्ड जो प्रोडक्ट है वो भी है डर्मडॉक का। ये है डर्मडॉक का blemishes clearing water based face serum with salicylic acid and milk protein. Actually ये मुझे इस टोनर के साथ फ्री में मिला है, तो ये बहुत अच्छा है। सो, इसका नेट वॉल्यूम है टेन एम एल और प्राइस आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे। सो, ये ऐसा दिखता है। और एक बात बताऊं, जो जिनका ऑयली स्किन है या फिर कॉम्बिनेशन स्किन है उनके लिए सैलिसिलिक एसिड एक आ, मतलब आ, क्या बताऊँ, ब्लेसिंग्स का काम करते हैं, क्योंकि सैलिसिलिक एसिड ऑयल कंट्रोल करने में बहुत हद तक हेल्प करते हैं। तो इसीलिए जब ये फ्री में मुझे मिला तो मतलब मैं तो कह ठीक है चलो, एक साथ दोनों काम हो गया, एक ऑयल कंट्रोल टोनर भी मिल गया और साथ में सीरम भी मिल गया। सो नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है ये विट सिट्रस का vitamin C and vitamin B three skin glow serum with orange extract. So मैंने विटामिन सी सीरम मंगवाया है क्योंकि मेरा स्किन बहुत ज़्यादा डल हो रहा है, डल हो गया है बहुत दिनों से। तो विटामिन सी आपके स्किन को ग्लोइंग बनाता है, आपको स्किन को हेल्दी रखता है, तो इसलिए मैंने विटामिन सी सीरम मंगवाया है। सो, इसका भी नेट वॉल्यूम है टेन एम एल, प्राइस आपको एज इट इज़ मैं भूल गई हूँ। सो, इसका भी ये ग्लास बॉटल है पर मैट है, उस वो जैसे थोड़ा सा शाइनी था, ये मैट सा है। और इसका भी मतलब वाटर बेस्ड सीरम है, आपको मैं दिख दिखा दूँ, ये देख सकते हैं आप, इसका भी वाटर बेस्ड सीरम है। और सबसे ज़रूरी बात, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम परचेज़ किया है, इससे पहले मैंने कभी इसे यूज़ नहीं किया हुआ है। सो, अगर आपको इसका रिव्यू चाहिए तो मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं इसको ट्राई करके आपको रिव्यू दूंगी। सो नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है गुड वाइब्स का ये हैंड सैनिटाइज़र। इसका नेट वॉल्यूम है थ्री हंड्रेड एम एल। बेसिकली मुझे ये फ्री में मिला है, ठीक है। तो अभी जो सिचुएशन है सबको सैनिटाइज़र्स की ज़रूरत होती ही है डेली, सो बहुत काम आएगा ये मेरा। सो देन नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है सैनफे का apple cider vinegar and cranberry intimate wash. ये बहुत ही छोटू सा है, pocket actually pocket intimate wash है, फिफ्टीन एम एल का है। सो ये मुझे वो रेजर्स के साथ फ्री में मिला है। सो ये मैं ट्रैवल साइज़ है तो ट्रैवल में यूज़ कर सकती हूँ डेली भी, एक्चुअली मैं बाहर जाती हूँ काम से, तो ये भी मेरा बहुत ज़्यादा काम आएंगे। फाइनली अभी जो मैं प्रोडक्ट्स की बात करूँगी वो सभी पाउडर्स हैं। एक्चुअली मैंने अल्प गुडनेस की बहुत सारा पाउडर्स परचेज़ किया है, सो मैं इसे आपको रैंडमली बता रही हूँ, ठीक है। सो फर्स्टली जो है ये है अल्प गुडनेस का ऑरेंज पिल पाउडर।
ये मुझे बहुत दिनों से चाहिए था ऑरेंज पील पाउडर और लोकल स्टोर में कहीं मिल नहीं रहा था तो इसलिए मैंने पर्पल से मंगवा ही लिया। इसका नेट वेट है फिफ्टी ग्राम, प्राइस आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे। नेक्स्ट जो मेरे पास है वो है मेथी पाउडर, ये भी मुझे चाहिए था। सभी एक्चुअली पाउडर्स जितने भी मैंने पाउडर्स परचेज़ किया है वो सभी मेरे डी आई वाइज में काम आएंगे। सो ये है मेथी पाउडर और इसका भी नेट वेट है फिफ्टी ग्राम। देन है सैंडलवुड पाउडर, मतलब चंदन पाउडर, सो ये भी फिफ्टी ग्राम का ही है। नेक्स्ट है मुल्तानी मिट्टी या फुलर्स अर्थ, आप जो भी बोले, सो इसका भी नेट वेट है फिफ्टी ग्राम। नेक्स्ट है हिबिस्कस पाउडर, इसका भी नेट वेट है fifty gram. Then I have beet root powder, ये जो स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो इसका भी नेट वेट है फिफ्टी ग्राम। और last but not the least, mostly important, neem powder, ये मुझे तो बहुत दिनों से चाहिए था, मुझे मेरा था और ख़त्म भी हो गया है। सो, इसका भी नेट वेट है फिफ्टी ग्राम। एक्चुअली मैंने सारे पाउडर्स फिफ्टी ग्राम के ही परचेज़ किया है और ये मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आगे आपको बहुत सारे डी आई वाइज देखने को मिलेंगे इस पाउडर्स को यूज़ करते हुए। सो, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको ज़्यादा से ही पसंद आया हो तो लाइक एंड कमेंट करना मत भूलना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। ऑल्सो मेरे चैनल पर अगर नया हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन को क्लिक करके जाना ताकि मेरी अगली वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलते रहे। I will see in my next video. Till then tata bye bye, love you all.